माता जी को और आप सभी को नमस्ते, प्रणाम। प्रिय विद्यार्थी साथियों, अभी आपके साथ हमने एक श्रृंखला प्रारंभ की है फिल्ड प्रोजेक्ट के P1, P2, P3, P4 को तैयार करने की। P1 और P2 किस तरह से बनाए जाने हैं आपको विस्तार से और सरलता से समझाए गए हैं। आप अच्छी संख्या में वीडियोस देख रहे हैं और उन पर अपनी प्रतिक्रिया भी दे रहे हैं। इससे ज्ञात होता है कि हमारा ये परिश्रम आपके काम आ रहा है। इसी श्रृंखला को आगे बढ़ाते हुए इस वीडियो में हम प्रारूप P3 की बात करेंगे। यह वीडियो BA, BCom, BSc, BHSc, BBA, BCA first year के उन सभी विद्यार्थियों के लिए अत्यंत उपयोगी है जिन्होंने फील्ड प्रोजेक्ट या परियोजना कार्य का चयन किया है। तो आप करियर एडवाइस चैनल है ये, उसे आप सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकॉन प्रेस कर दीजिए, अपने साथियों के साथ वीडियोस को साझा भी कीजिए। आइए अब P3 की बात करते हैं। P3 का एक विशेष फॉर्मेट मध्य प्रदेश शासन उच्च शिक्षा विभाग ने तैयार किया है, जिसे हम आपके मोबाइल स्क्रीन पर लाने के लिए यहाँ एक स्लाइड के माध्यम से प्रस्तुत कर रहे हैं। उसे आप देखिए। जब आप उसे देख रहे हैं तो आपको ज्ञात होता है कि उसमें कुल मिलाकर चार पॉइंट है और इन चार पॉइंट्स को आपको अधिकतम 500 शब्दों में लिखना है और 500 शब्दों में लिखकर आपके जो मार्गदर्शक प्रोफेसर साहब या प्रोफेसर मैम हैं उनके पास आपको जमा करना है। यदि अभी तक आपने ये पी वन टू थ्री नहीं बनाए हैं तो यह अत्यंत आवश्यक कार्य है, इसे आप तैयार कर लीजिए। पी थ्री के चार पॉइंट्स की जहाँ तक बातचीत है तो सबसे पहला पॉइंट है विद्यार्थी द्वारा संपादित कार्य का विवरण और प्रत्येक विद्यार्थी द्वारा पृथक पृथक। इसमें हमें क्या लिखना है? हमारा ग्रुप चार, पाँच या छः विद्यार्थी का हो सकता है। हमने इसके पूर्व के प्रगति प्रतिवेदन में प्रत्येक विद्यार्थी को कुछ कार्य बांटा है। क्या उन्होंने बांटा हुआ कार्य कर दिया है? कर ही दिया होगा, और नहीं किया है तो उन्हें आप अपने साथियों को समझाइए और कार्य करवाइए। और पी थ्री में आप बताएंगे कि हमारे ए सदस्य ने यह जानकारी इकट्ठी की, बी सी डी ई ने क्या-क्या जानकारी इकट्ठी की, अब तक क्या कार्य किया गया। उनका नाम देते हुए आप उनके द्वारा किए गए कार्य की प्रगति का विवरण करेंगे पहले पॉइंट में। आसानी से बन जाएगा क्योंकि आपके साथियों ने और आपने यह कार्य संपन्न किया है। तो अब दूसरे पॉइंट की तरफ चलते हैं, जानकारी और आंकड़ों का विश्लेषण।
आपने अभी तक अपने प्रोजेक्ट के संबंध में कुछ जानकारियाँ और कुछ आंकड़े आपने एकत्र किए होंगे, इकट्ठे किए होंगे। आपको इस पॉइंट में उनका विश्लेषण करना है। कैसे विश्लेषण करना है कि आपने जो जानकारी एकत्र की है उनको सांख्यिकी आधार पर, तकनीकी आधार पर उनको विश्लेषित करना है और आपको उस विश्लेषण का आधार भी बताना है। जैसे उदाहरण के रूप में यदि अपन लें, मान लीजिए आपने ग्रामीण क्षेत्र में अशिक्षा की समस्या पर अपना प्रोजेक्ट तैयार किया है, तो आप उसमें आंकड़े कैसे प्राप्त करेंगे कि उस ग्राम में कुल आबादी जनसंख्या कितनी है, स्त्री पुरुष की जनसंख्या कितनी है, बच्चे, युवा और वृद्ध वर्ग की जनसंख्या कितनी है आयु वर्ग के हिसाब से, उनमें से कितने शिक्षित हैं, कितने अशिक्षित हैं, कितने वहाँ पर विद्यालय हैं, कितने बच्चे पढ़ने जाते हैं, किन्होंने पढ़ाई को कंटिन्यू रखा है, किन्होंने पढ़ाई बीच में छोड़ दी है। इस तरह के जो आप आंकड़े इकट्ठे करते हैं वो आपके लिए इस पॉइंट हेतु महत्वपूर्ण होंगे। फिर आप उनका विश्लेषण करके बताएंगे कि इस गांव में कुल मिलाकर 800 लोग रहते हैं, इसमें से 150 बच्चे पढ़ने जाते हैं, 25 बच्चे पढ़ने नहीं जाते हैं। तो आबादी की तुलना में आप प्रतिशत निकाल पाएंगे कि 800 में से 150 बच्चे पढ़ने जा रहे हैं, तो ये कितने प्रतिशत हैं, नहीं पढ़ने जाने वाले बच्चों की संख्या कितने प्रतिशत है, वो क्यों पढ़ने नहीं जा रहे हैं। इस तरह का पूरा विश्लेषण आप यहाँ पर कर सकेंगे। विश्लेषण करने के लिए आप टेबल बना सकेंगे, ग्राफ बना सकेंगे, आप पाई चार्ट जैसे चार्ट बना सकेंगे। इस तरह से आप इस पॉइंट को कंप्लीट करेंगे। तीसरा पॉइंट है विश्लेषण की प्रविधि या अनुप्रयुक्त तकनीकी। इसमें यह बताना है आपको कि आपने जो जानकारी इकट्ठी की है उसका विश्लेषण करने के लिए आपने कौन सा तरीका अपनाया, जैसे टेबल बनाकर या ग्राफ बनाकर या प्रतिशत निकालकर या आंकड़ों की व्याख्या करके आपने निष्कर्ष निकाले हैं। जो भी निष्कर्ष आपके आते हैं उन निष्कर्षों की आपस में आप तुलना करने की विधि भी इसमें आप बताइए। इस तरह से यह तीसरा पॉइंट हो जाएगा। चौथा और अंतिम पॉइंट है पी थ्री का, परियोजना कार्य में आने वाली चुनौतियाँ। तो जब से आपने इस कार्य को शुरू किया है तब से लगाकर अब तक आपको कौन-कौन सी चुनौतियों का सामना करना पड़ा, क्या कठिनाई आई, कौन सी बाधाएं आई और उन बाधाओं और चुनौतियों का आपने कैसे समाधान किया। तो प्रोजेक्ट बनाने में क्या चुनौतियां आ सकती हैं कि जिस संस्था के साथ या विषय विशेषज्ञ के साथ आप प्रोजेक्ट बनाना चाहते हैं, सबसे पहले तो उनसे अनुमति लेने की एक चुनौती होती है। एक चुनौती यह भी देखी गई प्रैक्टिकल तौर पर कि ग्रुप तो बना लिया आपने चार पाँच छः सदस्यों का, लेकिन ग्रुप के सदस्य ही इकट्ठे नहीं हो रहे हैं, कुछ संस्था में नहीं आ रहे हैं, कुछ कार्य नहीं कर पा रहे हैं, तो यह भी एक बहुत बड़ी चुनौती होती है।
और भी जिन कठिनाइयों का आपने सामना किया, समय पर जानकारी नहीं मिल पाना, लिखने में कठिनाई आना, आ, सही तरीके का पता नहीं चलना, इस तरह से आपको जो भी चुनौतियां आई हैं वो सब आप इसमें लिखिए। फिर यह भी बताइए कि आपने उनका समाधान कैसे किया, क्योंकि यह कार्य तो आपको संपन्न करना ही है। तो जो भी कठिनाई और चुनौती आएगी उसके समाधान का तरीका कि हमने हमारे ग्रुप के सदस्यों से बार-बार संपर्क किया, उनसे अनुरोध किया, उनको बताया, चेताया, आ, उनको समझाया कि अगर ये प्रोजेक्ट नहीं होगा तो हम फेल हो सकते हैं और हमें बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है। फिर जिन विषय विशेषज्ञ या संस्था के साथ हम कार्य करना चाहते थे उनसे भी अनुरोध किया कि कृपया आप हमें समय प्रदान करें। इस तरह से जो भी चुनौतियां आईं उन समस्त चुनौतियों का हमने क्रमशः सामना करते हुए उनका समाधान किया। इस तरह से ये चार पॉइंट आप लिखेंगे तो पी थ्री कंप्लीट हो जाएगा। मेरा आपसे व्यक्तिगत अनुरोध है कि आप इन फॉर्मेट पर विशेष रूप से काम करिए। आप इन्हें बनाकर ले जाइए और अपने मार्गदर्शक प्रोफेसर साहब के सामने इन्हें रखिए और उनके द्वारा जो भी आपको इसमें सुझाव दिए जा रहे हैं, संशोधन करने के लिए कहा जा रहा है, आप उनकी बात को मानिए। वे आपसे अधिक अनुभवी हैं और वे आपके भले के लिए कुछ न कुछ संशोधन अवश्य बताएंगे। आप इस काम को टालिए मत। ध्यान रखिए, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 इसलिए बनाई गई ताकि बेरोजगारी की समस्या दूर हो सके, हमारे विद्यार्थी वास्तव में प्रबुद्ध बन सके और उनमें वास्तव में इतना टैलेंट और प्रतिभा का विकास हो सके कि जब वे नौकरी की तलाश में या स्वरोजगार स्थापित करने के लिए आगे बढ़ें तो वो बहुत आसानी से अपने कार्य को संपन्न कर सके। यदि अभी से आप ट्वेंटी क्वेश्चन के चक्रव्यूह में उलझ जाएंगे और आप इसको जैसे तैसे किताबों में से लिखकर संपन्न करेंगे तो सबसे बड़ा नुकसान विद्यार्थी के तौर पर आप ही का होगा। इसलिए आप इन्हें टालिए मत। एक बात और ध्यान रखिए कि ये जितने भी P one, P two, P three है, ये सब आपको हैंड राइटिंग में लिखना है, यानी इसको टाइप नहीं करना है। तो जब आप इसे लिखें तो बेगार मत टालिए, घास मत काटिए, बल्कि आप अच्छे से वाइट पेपर लीजिए, फोटोकॉपी वाले। उन वाइट पेपर में आ, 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 दोनों तरफ दाहिने और बाहिने तरफ अच्छा हाशिया छोड़िए, ऊपर भी आप कुछ जगह छोड़िए पेज के नीचे भी पेज की जगह छोड़िए, और मोती जैसे अक्षरों में बढ़िया जमा जमा कर पी वन, पी टू और पी थ्री और पी फोर लिखिए। साथियों, ये पूरा काम, जैसे यदि मान लीजिए आपने छः विद्यार्थी हैं किसी प्रोजेक्ट में, तो सभी विद्यार्थियों के लिए सौ सौ अंक है ना, तो छः सौ अंक का ये कार्य है। और फिर फाइल तो आपकी एक ही बनेगी, यह पता है ना आपको। आप छह साथी हैं तो छह अलग-अलग फाइल नहीं बनेगी, एक ही फाइल बनेगी और उस एक ही फाइल में छहों विद्यार्थी अपने अपने हिस्से का काम लिखेंगे। यानी छह विद्यार्थी हैं तो छह तरह की हैंडराइटिंग आपकी प्रोजेक्ट फाइल में होनी चाहिए।
कोई जांचने की क्या प्रक्रिया है, उन सब चीज़ों को छोड़ दीजिए। आप नियमों का और निर्देशों का पालन करके एक ऐसी प्रणाली तैयार करिए और एक ऐसी फाइल बनाइए कि सब लोग देखें तो कहें कि हाँ, ये काम किया है इन्होंने उच्च शिक्षा विभाग के निर्देश के अनुसार। कोई समस्या हो तो आप बाहर रहते हैं, यदि किसी अन्य कॉलेज में पढ़ते हैं तो हमारी सहायता और सेवा आपके लिए भी उपलब्ध है। आप कमेंट बॉक्स में लिखिए, अपने कॉलेज का नाम ज़रूर आप बताइए। इन वीडियोस से आपको सहायता मिल रही है उसका भी उल्लेख कीजिए कॉलेज के नाम के साथ। यदि आप यहीं बड़वानी में पढ़ते हैं, किसी भी विषय के आप विद्यार्थी हैं, आपको प्रोजेक्ट बनाने में कोई कठिनाई आ रही है, बड़वानी के किसी भी कॉलेज के आप विद्यार्थी हैं, तो मेरी भेंट आपसे हो सकती है। मैं शहीद भीमा नायक शासकीय स्नातकोत्तर महाविद्यालय बड़वानी में आपसे मिल सकूंगा। समय का विशेष ध्यान रखिएगा। अगर आप मुझसे भेंट करना चाहते हैं तो मैं दोपहर बारह से एक के बीच में आपको कुछ समय ज़रूर दे पाऊँगा। इसके पहले और इसके पश्चात कक्षाओं से संबंधित मेरी व्यस्तताएं होती हैं। करियर एडवाइस चैनल ने मुझे अपनी बात कहने का अवसर दिया, उनके लिए मैं चैनल की संचालिका प्रीति गुलवानिया जी जी के प्रति बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूँ। उनकी टीम के प्रति भी साधुवाद व्यक्त करता हूँ। मेरी ये बिना किसी मानदेय, बिना किसी पारिश्रमिक, बिना किसी भुगतान के सेवाएं जारी रहेंगी आप सभी विद्यार्थियों के लिए। आप सभी को शुभकामनाएं। चैनल के साथ बने रहें, सब्सक्राइब करें। नमस्ते।